हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड की इंग्लिश बुक Golden Leaves का chapter number 12 The Grand Patch-Up. तो आइए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं स्टोरी के बारे में। Let's read this sweet story about two friends who stop talking to each other, but they do patch up and become friends again. Read on to find out how. तो ये स्टोरी है एक दो सहेलियों के बारे में जो एक दूसरे से बातचीत करना बंद कर देती हैं। फिर उसके बाद जब उन दोनों की मिसअंडरस्टैंडिंग दूर हो जाती है तो वो दोबारा से दोस्त बन जाते हैं। Patch-Up का मतलब हो गया वापस से दोस्ती कर लेना, ठीक है, और फिर वो दोबारा से सहेलियां बन जाती हैं। चलिए आइए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। Mary Sangma and Josanna Mark are next door neighbours and best friends. तो ये मैरी सैंगमा और जोजाना मार्क जो हैं ये दोनों ही नेक्स्ट डोर नेबर्स हैं। नेक्स्ट डोर नेबर्स का मीनिंग क्या होता है? इसका मतलब होता है एकदम पड़ोस वाले पड़ोसी, यानी जिनका घर एकदम ही चिपका हुआ है, अगल बगल है, ठीक है। तो ऐसे लोगों को हम नेक्स्ट डोर नेबर बोलते हैं। तो ये दोनों ही नेक्स्ट डोर नेबर्स हैं, यानी पड़ोसी हैं, और साथ ही साथ दोनों बेस्ट फ्रेंड्स भी हैं। One day, Josanna showed Mary a waistband that she had spent making, uh, sorry, spent days making. अब एक दिन जो जोजाना होती है वो अपनी सहेली मैरी को वेस्ट बैंड दिखाती है जो कि उसने बहुत दिनों तक बनाया था, यानी बहुत समय लगा करके उस वेस्ट बैंड को बनाने में उसने समय बिताया था। अब ये वेस्ट बैंड क्या होता है? वेस्ट का मतलब हो गया कम, कमर, ठीक है, और बैंड का मतलब हो गया पट्टी, जैसे बेल्ट हो गया। तो चाइनीज़ ट्रेडिशन में वेस्ट बैंड पहनना बहुत ही नॉर्मल माना जाता है। मैं आपको एक वेस्ट बैंड की फ़ोटो दिखाती हूँ, इससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि कैसी चीज़ है। तो वेस्ट बैंड कुछ इस तरह का दिखता है, ठीक है। चाइनीज़ लोग कपड़े के ऊपर से इस तरह का वेस्ट बैंड पहनते हैं। तो यहाँ पर जो जोजाना है उसने मैरी को दिखाया कि उसने अपनी मदर के लिए वेस्ट बैंड बनाया था। I made it for my mother, वो कहती है मैंने ये अपनी मदर के लिए बनाया है। What do you think, Josanna asked excitedly. Josanna अपनी सहेली मैरी से पूछती है तुम्हें कैसा लगा ये बताओ मुझे। I don't think she will ever wear it, I would never wear it, Mary replied. तो मैरी जो है वो कहती है कि मुझे नहीं लगता कि वो कभी इस वेस्ट बैंड को पहनेंगी भी, और आ, मैं भी इसे कभी नहीं पहनती। ठीक है। फिर क्या होता है, Josanna got up and left. Josanna Mary की ये बात सुनती है, वहाँ से उठती है और चली जाती है। स्टूडेंट्स, अब आप ये बताइए कि अगर आपने कोई भी सामान बहुत मेहनत से बनाया है, अपने दोस्त के पास जाते हो, उससे पूछते हो कि बताओ ये कैसा बना है, और अगर वो रिप्लाई में ये बोले कि मुझे नहीं पसंद आया, तो आपको क्या बुरा लग जाएगा इस बात का?
तो ऐसा नहीं होना चाहिए। हालांकि ये नेचर होता है कि हाँ, कि कोई इंसान अगर हमें ये बोले कि ये चीज़ अच्छी नहीं लग रही तो हमें बुरा लग जाता है। बुरा लगने का कारण होता है क्योंकि हमने उस चीज़ के ऊपर इतना समय दिया होता है कि हम एक्सपेक्टेशन करने लगते हैं कि हाँ सामने वाला बंदा इस चीज़ की तारीफ़ करे, बट सच बोलना भी कोई गलत चीज़ नहीं होती है और सच सुन करके आपको बुरा मानने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती है। तो आइए आगे चलते हैं और देखते हैं क्या होता है। The next morning, Mary waited for Josanna. They walked to school together every day. अगले दिन, अब क्योंकि मैरी और जोजाना में कुछ तो मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, जोजाना को मैरी की बातें सुन करके अच्छा नहीं लगा था, तो अगले दिन क्या होता है, मैरी जो है इंतज़ार करती है जोजाना का। क्यों इंतज़ार करती है? क्योंकि वो दोनों ही स्कूल साथ में पैदल पैदल वॉक करते हुए जाया करते थे। जोजाना वेट कर रही होती है, ठीक है, सॉरी मैरी वेट कर रही होती है जोजाना का। बट होता क्या है, but Josanna had left without her. But जो जोजाना है वो मैरी के बिना ही स्कूल चली जाती है। For lunch Mary had brought the dried fish curry that Josanna left. फिर लंच के टाइम में भी, लंच में जो मैरी होती है वो जोजाना के लिए उसकी फेवरेट ड्राइड फिश करी भी लेकर के आई होती है। But Josanna ate with Caroline instead. पर आज जोजाना ने मैरी के साथ लंच ना करके कैरोलाइन के साथ लंच कर लिया होता है। यानी साफ सी बात पता चलती है यहाँ पर कि जोजाना को मैरी की बात शायद पसंद नहीं आई है और इसीलिए जो मैरी है वो अपनी फ्रेंड के साथ बातचीत करने की कोशिश कर रही है, पर जोजाना उसमें इंटरेस्टेड नहीं दिख रही है। That evening Mary waited for Josanna at home. उसी शाम को मैरी जो है वेट करती है अपने घर पर जोजाना का, क्योंकि वो दोनों साथ में मिलकर के खेलते होते थे। She wanted to play with the toy cars that the two of them had built with her father. और वो इंतज़ार कर रही होती है, क्यों वो खेलने का इंतज़ार कर रही होती है टॉय कार से, जो कि उन दोनों ने ही साथ में मिलकर के बनाए होते हैं उनके फादर के साथ। But Josanna did not come. इस बार भी जो शाम में भी जोजाना नहीं आती है। यानी अभी तक क्या हो रहा था, जोजाना हमने ऊपर से क्या देखा कि जोजाना जो है अपनी मदर के लिए बनाती है वेस्ट बैंड। मैरी अपना दे, बोल देती है कि भाई उसकी मदर को पसंद नहीं आएगा, वो खुद भी नहीं पहनना चाहेगी। फिर क्या होता है, जोजाना गुस्से होकर के वहाँ से चली जाती है। मैरी अगले दिन जोजाना का इंतज़ार करती है स्कूल जाने के लिए, पर जोजाना तो वह पहले ही जा चुकी होती है। मैरी अपनी सहेली के लिए लंच में ड्राइड फिश करीज भी लाई होती है, पर जोजाना तो कैरोलाइन के साथ खाना खा चुकी होती है। शाम में मैरी जोजाना का इंतज़ार करती है अपने घर में, पर होता क्या है कि जो जोजाना है वो नहीं आती है। Mary looked at all the things she had built with Josiana in the yard, the flute, the flute, the bird house and the train track. तो मैरी जो है वो देखती है यार्ड में, यार्ड मतलब होता है घर का पीछे का हिस्सा जहाँ पर गार्डन होता है, ठीक है। तो मैरी जो है अपने यार्ड में देखती है जो भी चीज़ें उसने जोजाना के साथ मिल करके बनाई होती हैं। क्या क्या चीज़ें बनाई होती हैं उन दोनों ने मिल करके, उन दोनों ने मिल करके फ्लूट बनाया होता है यानी बांसुरी, बर्ड हाउस बनाया होता है और ट्रेन चलाने वाला ट्रैक भी साथ में उन दोनों ने बनाया हुआ होता है। इन सारी चीज़ों को मैरी जो है देख रही होती है। She puts her cars aside, फिर वो अपनी सारी जो कार्स होती हैं उनको साइड में रख देती है। She pulled two thick bamboo poles and laid them side by side. वो दो बांस की डंडियाँ लेती है, ठीक है, बांस के बड़े बड़े टुकड़े लेती है, ठीक है, पोल्स लेती है और उनको अगल बगल रख देती है। She lay a thinner pole across the two and tied it with cane like she had seen her father do. वो क्या करती है, देखो सबसे पहले तो वो दो, यहाँ पर आपको पिक्चर में दो बैम्बू पोल्स दिख रहे होंगे, बैम्बू पोल्स के अगल बगल रख करके उसमें वो थिन पोल लगाती है, यानी कि एक पोल और लगाती है एक दूसरे के अक्रॉस में, यानी कि टेढ़ा करके बनाती है, लगाती है, जैसा उसने अपने फादर को बनाते हुए देखा होता है। फिर वो क्या करती है, she tied another pole in the same way in the opposite direction, और सेम तरीके से वो एक और पोल लेती है और ऑपोजिट डायरेक्शन लगा देती है। जैसे पहले ऐसे लगाया था, दूसरा वाला ऐसे लगा देती है, यानी कि दो अलग अलग डायरेक्शंस में पोल वो आपस में स्टिक्स में अटैच कर देती है बैम्बू पोल्स में। She placed many smaller poles one after the other and tied each of these down. और उसके बाद फिर वो बहुत सारे छोटे छोटे पोल्स को लेती है और उन सभी को बांधती चली जाती है, यानी कि एक बिल्कुल जैसे हम सीढ़ी देखते हैं या फिर ब्रिज देखते हैं, बिल्कुल उस तरीके से बांधती हुई चली जाती है। She then dusted her hands and looked at what she had built. उसके बाद वो उठ करके अपने हाथ जो है झाड़ती है और देखती है कि उसने क्या बनाया है। A long messy rectangle. Josanna would have enjoyed building this, Mary thought. Mary कह मैरी सोचती है कि ये तो बहुत लंबी सी रेक्टेंगुलर सी मेसी रेक्टेंगुलर सी कुछ चीज़ बन गई है, जोजाना अगर साथ में होती इसको बनाने में उसे बहुत मज़ा आता साथ में। मैरी ये बातें सब सोच रही होती है, यानी मैरी जो है अपनी दोस्त को बहुत ज़्यादा मिस कर रही है। Mary tried lifting the rectangle and placing it on her shoulders. अब ये जो जो इसने रेक्टेंगल बनाया था, ठीक है, इतना बड़ा सा, मैरी उसको उठाने की कोशिश करती है और अपने कंधे पर रखने की कोशिश करती है। She stumbled, she tried again, this time it was easier. वो थोड़ा सा लड़खड़ाती है, उसके बाद फिर वो दोबारा से ट्राई करती है उठाने का उसको, और इस बार उसको वो आसानी से उठा भी पाती है। Where to, Samuel her elder brother asked. फिर जब उसका भाई वो उसे पूछता है कि तुम कहाँ जा रही हो, और जो मैरी है उसके बड़े भाई का नाम है सैमुअल। तो सैमुअल पूछता है तुम कहाँ जा रही हो? To Joanna's, Mary replied. Mary कहती है मैं जोजाना के घर जा रही हूँ। There was Joanna in her usual spot. और जोजाना जहाँ पर अक्सर खड़ी रहती थी वो वहीं पर ही खड़ी होती है अपने घर पर, मतलब जिस पोजीशन में बाहर खड़ी रहती थी उस जगह पर वो खड़ी हुई होती है। Mary scrambled up a tree near Joanna. अब मैरी जो है वो एक पेड़ के ऊपर चढ़ जाती है जो कि जोजाना के पास में होता है। Go away said Joanna frowning. तो जो जोजाना है वो मैरी को गुस्से में कहती है चली जाओ यहाँ से। फ्राउनिंग का मतलब हो गया गुस्से में, ठीक है। Samuel climbed up and sat next to Mary. और फिर सैमुअल भी पेड़ के ऊपर चढ़ जाता है और मैरी के बगल में जा कर के बैठ जाता है। He gave her a rope to hold and held one himself. फिर जो सैमुअल है वो मैरी को एक रस्सी, वो रस्सी देता है पकड़ने के लिए और एक जो छोर होता है रस्सी का वो खुद से पकड़ लेता है। Samuel and Mary took a deep breath and pulled the rectangle, rectangle up with all their might. और फिर सैमुअल और मैरी लंबी गहरी सांस लेते हैं और उस रस्सी की मदद से वो जो उन्होंने रेक्टेंगल बनाया होता है उसको पूरी तरीके से उठाने की कोशिश करते हैं जिन जित, जितनी उनमें क्षमता होती है। फिर उसके बाद ये कुछ साउंड्स हैं, ठीक है, किरिक किरिक phew. They then made it lie flat between them. और फिर जब वो उसे बड़े ही आराम से उसको उठा लेते हैं प्रयास करने के बाद। When Mary reached the other side, Joanna was still frowning. जब मैरी जो है दूसरी तरफ जाती है तो जोजाना अभी भी गुस्से में देख रही होती है। Her eyes moved from Mary to the rectangle and then back to Mary. अभी जो जोजाना है वो गुस्से में एक बार मैरी को देखती है, फिर रेक्टेंगल को देखती है, फिर उसके बाद दोबारा से मैरी को देखने लगती है। Do you think we can build a train to run on this? Joanna asked, breaking into a smile. और फिर तभी क्या होता है, जोजाना जो है अपना गुस्सा छोड़ करके मैरी से कहती है क्या तुम्हें लगता है कि हम इस पर एक ट्रेन बना सकते हैं इस पर दौड़ाने के लिए? और फिर मुस्कुरा पड़ती है। यानी कि इस स्टोरी में हमने क्या देखा, हमने देखा कि जो भी इन दोनों के बीच में, सहेलियों के बीच में लड़ाई होती है, ठीक है, और जो भी इनके बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, पर उसके बावजूद भी दोनों बेस्ट फ्रेंड्स थी, एक दूसरे की बात का बुरा नहीं मानती हैं और वापस से दोस्त बन जाती हैं। तो स्टूडेंट्स, ये इस चैप्टर का एंड था। I hope आपको इसकी एक्सप्लेनेशन अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब हम चलते हैं इस चैप्टर के Question Answers पर।
The Grand Patch-Up chapter number 12 class 3 question answers. आइए चूज़ द करेक्ट ऑप्शन पर चलते हैं। Mary and Jojanna were, Mary और जोजाना क्या थे? क्या नेबर्स थे? हाँ नेबर्स तो थे। और क्या वो दोनों बेस्ट फ्रेंड्स भी थे? तो हाँ वो दोनों बेस्ट फ्रेंड्स भी थे। फिर थर्ड ऑप्शन है बोथ फर्स्ट एंड सेकंड, यानी कि क्या वो दोनों नेबर्स और बेस्ट फ्रेंड दोनों थे? तो हाँ इसका आंसर हो जाएगा कि वो दोनों नेबर्स भी थे और बेस्ट फ्रेंड्स भी थे, यानी वो दोनों ही ऑप्शन सही हैं, इसीलिए हम थर्ड को क्लिक कर देंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। Jojanna made a dash. Jojanna ने क्या बनाया होता है? जोजाना ने एक वेस्ट बैंड बनाया होता है अपनी मदर के लिए। Samuel helped Mary. Samuel ने मैरी की मदद किस काम में करी थी? फ़िश करी बनाने में, बैम्बू ब्रिज बनाने में, या फिर बैम्बू ब्रिज को उठाने में? तो बैम्बू ब्रिज को लिफ्ट करने में मदद करी थी। किसकी, कैसे करी थी? रस्सी की मदद से उसने मदद करी थी मैरी की उस ब्रिज को उठाने में। आइए आगे चलते हैं अब इसके Question Answers पर। Why was Jojanna upset with Mary? तो जोजाना जो थी वो मैरी से अपसेट क्यों थी? Jojanna was upset with Mary because Mary did not like the waistband Jojanna made for her mother. तो जोजाना अपसेट इसलिए थी मैरी से क्योंकि मैरी को ने, वो जो वेस्ट बैंड था वो नहीं पसंद आया था जो जोजाना ने उसकी मदर के लिए बनाया था। With whom did Jojanna have lunch in school the next day? तो जोजाना ने लंच किसके साथ किया था अगले दिन स्कूल में? तो जोजाना ने लंच किया था कैरोलाइन के साथ। तो Jojanna had lunch with Caroline in school the next day. आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। What did Mary start making with the two bamboo poles? तो मैरी ने दो बैम्बू पोल से क्या बनाना शुरू किया था? तो क्या बनाना शुरू किया था? आंसर में लिखेंगे Mary started making a bamboo bridge with the two bamboo poles. तो मैरी ने बैम्बू ब्रिज बनाना शुरू किया था दो बैम्बू पोल से। बैम्बू का मतलब होता है बांस। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Where did Mary take the bamboo bridge? Why did she do this? तो मैरी बैम्बू ब्रिज को कहाँ पर लेकर के गई थी, उसने ऐसा क्यों किया था? Mary took the bamboo bridge to Jojanna's house. She did this to make amends and share a creative moment with Jojanna. तो मैरी जो थी उसने बैम्बू ब्रिज को जोजाना के घर लेकर के गई थी वो, और वो ऐसा इसलिए उसने ऐसा किया था क्योंकि वो अपनी दोस्ती अमेंड यानी कि ठीक करना चाहती थी जोजाना के साथ, ठीक है, और उसके साथ क्रिएटिविटी शो करना चाहती थी, यानी दोनों सहेलियां मिलकर के हरदम से बनाती थी कुछ कुछ सामान, और इस बार भी वो जोजाना के साथ ये क्रिएटिव मोमेंट शेयर करना चाहती थी जो उसने खुद से बनाया था।
How did Samuel help Mary? तो सैमुअल ने मैरी की हेल्प कैसे करी थी? Samuel helped Mary by providing ropes to lift the bamboo bridge up the tree. तो सैमुअल ने मैरी की मदद करी थी रोप्स दे के, यानी रस्सी दे के, ठीक है, जिससे और उस रस्सी की मदद से जो बैम्बू ब्रिज था उसको पेड़ के ऊपर उठाया गया था, लिफ्ट यानी उठाया गया था। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। What did Josanna say when she saw the bamboo bridge on the tree? तो जोसाना ने क्या कहा था जब उसने बैम्बू ब्रिज को पेड़ के ऊपर देखा था? When Josanna saw the bamboo bridge on the tree, she asked, do you think we can build a train to run on this? And broke into a smile. तो जो जोसाना थी उसने ये कहा था कि क्या तुम्हें लगता है कि हम एक ट्रेन इसके ऊपर बना सकते हैं और इसके ऊपर चला सकते हैं, और मुस्करा दी थी। अब आगे चलते हैं रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट के क्वेश्चंस पर। पहला है, I don't think she will ever wear it, I would never wear it. तो ये आ, मुझे नहीं लगता कि वो कभी ये पहनेंगी और मैं भी इसे कभी नहीं पहनूंगी। Who is the speaker? ये बात किसने बोली है? ये जो बात है, ये ये जो इतनी बात है ये किसने बोली है? तो द स्पीकर इज़ मैरी. तो ये बात मैरी ने बोली है। Who is being referred to as she? तो यहाँ पर जो शी का इस्तेमाल किया गया है वो किसके लिए किया गया है? वो शी का इस्तेमाल किया है जोजाना की मदर के लिए, ठीक है, क्योंकि जोजाना ने अपनी मदर के लिए बनाया था वो वेस्ट बैंड। तो यहाँ पर आंसर लिखेंगे she refers to Josanna's mother. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। What would the speaker never wear? तो जो स्पीकर है यानी कि मैरी जो है वो क्या नहीं पहनेगी? The speaker would never wear the waist band. तो जो स्पीकर है यानी कि मैरी जो है वो कभी भी उस वेस्ट बैंड को नहीं पहनेगी। Do you think we can build a train to run on this? क्या तुम्हें लगता है हम एक ट्रेन बना सकते हैं इसके ऊपर चलाने के लिए? Who is the speaker? ये बात किसने बोली है? ये बात बोली थी जोजाना ने, है ना, अपनी दोस्त मैरी से। The speaker is Josanna. तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा द स्पीकर, यानी क्वेश्चन का द स्पीकर, उसके बाद इज लगाएंगे और फिर जोजाना। ओके, आगे चलते हैं। What is being referred to as this? तो यहाँ पर जो दिस है, ये जो दिस है इसका मतलब क्या है? तो this refers to the bamboo bridge. तो ये जो दिस है वो बैम्बू ब्रिज के लिए इस्तेमाल किया है। What did this line mean to the listener? तो इस लाइन से जो मैरी है उसको क्या क्या पता चलता है? This line meant excitement and a positive idea to the listener Mary. तो इस लाइन से ये पता चलता है कि जो मैरी है वो ये बात को सुन करके एक्साइट एक्साइटेड हो जाती है और एक पॉजिटिव आइडिया जो है मैरी के लिए आता है। अब आते हैं थिंक एंड आंसर पर।
Do you think Mary was being unkind to Josanna when she said that she did not like the waistband? Why do you think so? तो क्वेश्चन में पूछा है क्या ऐसा, क्या आपको लगता है कि मैरी जो थी वो जोजाना से बहुत ज़्यादा अनकाइंड यानी बहुत ज़्यादा रूड थी, ठीक है, क्योंकि उसे वो वेस्ट बैंड नहीं पसंद आया था, उसने बोल दिया था कि उसे नहीं पसंद आया, तो आपको क्या लगता है कि वो बहुत ज़्यादा रूड थी यानी अनकाइंड थी, और ऐसा आपको क्यों लगता है कि वो अनकाइंड थी? तो आंसर में लिखेंगे no Mary was not being unkind, नहीं मैरी जो थी वो अनकाइंड नहीं थी। People have different taste and Mary expressed her honest opinion about the waistband. It's okay to have different preferences. तो यहाँ पर आंसर है कि नहीं, मैरी अनकाइंड बिल्कुल भी नहीं थी, यानी मैरी जो थी उसने गलत बात बिल्कुल भी नहीं बोली थी, क्योंकि हर किसी का अपना टेस्ट होता है, अपना कपड़े पहनने का तरीका होता है, किसी को कोई चीज़ पसंद होती है, किसी को कोई चीज़ नहीं पसंद होती है, है ना। और मैरी ने अपना ऑनेस्ट ओपिनियन दिया था, यानी एक जो वो सोचती थी उस कपड़े के बारे में, उसने बिल्कुल सही बात बोली थी उस कपड़े के बारे में, ठीक है, उसके लिए वो बिल्कुल उसने सच्ची बात बोली थी, ठीक है। और लोगों का डिफरेंट ओपिनियन होना बहुत नॉर्मल सी बात है, ठीक है। हर किसी की चॉइस एक जैसी नहीं होती है, सबकी चॉइसेस अलग-अलग होती हैं। और यही बात मैं आपको चैप्टर के स्टार्टिंग में भी समझा रही थी कि अगर मैरी ने ये बोल दिया जोजाना को मुझे नहीं पसंद आया, मैं भी नहीं पहनूंगी इसे, तो इसमें बुरा मानने वाली कोई बात नहीं है। मे बी हम ज़्यादा एक्सपेक्टेशन करने लगते हैं, इसलिए हमें बुरा फील होता है, पर बुरा फील होने का कोई भी इसमें मतलब नहीं है, ठीक है। हर किसी की ओपिनियन सुनना बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। कोई भी इंसान किसी चीज़ के बारे में कैसा सोच रहा है वो हमारे पर नहीं डिपेंड करता है, वो उनके टेस्ट पर डिपेंड करता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Was Josanna wrong in being upset with her friend? Why do you think so? क्या जोजाना जो थी अपने दोस्त के ऊपर जो अपसेट थी वो मतलब गलत अपसेट हुई थी, ठीक है, और why do you think so? तो आपको क्या लगता है इसमें? No, Josanna was not wrong to be upset. People can feel hurt when their efforts are not appreciated. However, it is important for friends to communicate and understand each other. तो नहीं, आंसर में लिखेंगे नहीं, जोजाना जो थी उसने बिल्कुल गलत नहीं किया था अपसेट होके, यानी गुस्सा हो गई थी जोजाना जो स्टार्टिंग में, ऐसा उसने जो किया था उसने बिल्कुल भी गलत नहीं किया था। पर क्यों? क्योंकि जो लोग होते हैं वो अक्सर बुरा मान जाते हैं जब उनके किए हुए एफर्ट्स पे कोई उन्हें शाबाशी नहीं देता है, है ना। मैरी और जोजाना के केस में भी यही हुआ था कि मैरी ने तो स्ट्रेट फॉरवर्डली बोल दिया था मुझे तो ये पसंद ही नहीं आया, और यही बात सुन करके जोजाना गुस्सा हो गई थी। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है।
और आगे आगे तो जैसे आप को, कोई भी ड्राइंग बनाओगे, क्या पता आपकी टीचर को पसंद ना आए, तो आपको बुरा लगेगा क्या? नहीं, आपको अपनी चीज़ को इम्प्रूव करना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर भी सेम यही चीज़ है, हर किसी की ओपिनियन अलग होती है, उसमें बुरा मानना नहीं चाहिए, ठीक है। और, अ, क्या कहते हैं, हमेशा इम्पॉर्टेंट होता है कि जो दोस्त हैं वो आपस में कम्युनिकेट यानी बातचीत करें और एक दूसरे को समझें, ठीक है। स्टूडेंट्स, इस चैप्टर का एक थर्ड क्वेश्चन और भी था जो कि मैंने इसमें कवर नहीं किया है। Have you ever been upset with your best friend, how did you two start talking again? तो यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि क्या आप कभी अपने बेस्ट फ्रेंड से गुस्सा हुए हैं और आप दोनों ने बातचीत कैसे स्टार्ट करी। तो ये क्वेश्चन आप लोगों को खुद से अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ करना होगा कि आप किस बात पर अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ गुस्सा हुए थे और आप दोनों ने बातचीत फिर से करना कैसे शुरू किया। तो इसका आंसर आपको खुद से क्लास में अपने बताना होगा, ठीक है। स्टूडेंट्स, ये इस चैप्टर का एंड था। I hope आप सभी ने सारे Question Answers लिख लिए हैं। अगर जो नहीं लिख पाए हैं वो वीडियो में बैक जाकर के आंसर लिख लें पूरी तरीके से, और इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स तक ज़रूर शेयर करें। Thank you.